अस्सलाम वालेकुम खुश रहें, आबाद रहें, जहाँ भी रहें, हैप्पी रहें और हेल्दी रहें। तो वेलकम करती हूँ मैं Zaika apne kitchen में। Zaika apne kitchen में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी यूनिक recipe जो इससे पहले आपने कभी नहीं बनाई होगी। इतनी tasty और इतनी झटपट की देख लेंगे ना तो खुद को बनाने से रोक नहीं पाएँगे। अब आप सोच रहे होगे ये कैसे बनेगा, तो जब आप देखोगे ना तो आप खुद कहेंगे इतना आसान है, आप हर बार यही नाश्ता बनाएँगे। तो मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को पूरा वॉच कीजिए। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है एक कप के करीब गेहूँ का आटा और अब हम लेंगे एक कप के करीब मैदा। आप चाहे तो इसको पूरा मैदा से भी बना सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर एक कप के करीब गेहूँ का आटा लिया है। गेहूँ का आटा बहुत ज्यादा healthy होता है और इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच के करीब नमक और इसमें अब जाएगी एक छोटा चम्मच के करीब अजवाइन। अजवाइन को हमने पहले ही हाथों से क्रश कर लिया था, वो हम इसमें डाल देंगे। और साथ ही में इसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब सूखा हरा धनिया। आप चाहे तो इसकी जगह कसूरी मेथी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और मोयन के लिए हम डालेंगे इसमें एक से दो चम्मच के करीब ऑयल। ऑयल को हम इसमें डाल देंगे और मोयन को हम अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर हमने मोयन को अच्छे से मिलाना है, तो यहाँ पर हम इसको अच्छे से मिक्स करते हुए मिला लेंगे। तो मोयन को हम मुट्ठी बांधकर देखेंगे कि मोयन में हमारे अच्छे से मुट्ठी बन रही है या नहीं। मोयन में अच्छे से मुट्ठी बन रही है तो मोयन हमारा बिल्कुल परफेक्ट है। तो हम इसमें डालेंगे थोड़ा पानी। स्टार्टिंग में हम इसमें थोड़ा पानी डालेंगे और हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हम थोड़ा पानी और डालेंगे, ज़रूरत के हिसाब से आप इसमें पानी डाल दीजिए। और इसको यहाँ पर हमने अच्छे से मिलाते हुए इसका जो आटा है वो लगा लेना है। तो यहाँ पर हम बिल्कुल सख्त आटा लगाएँगे, जैसे कि हम पूड़ी का आटा लगाते हैं उसी तरीके से हमें आटा लगाकर तैयार करना है। तो यहाँ पर हम इसे पंच मारते हुए इसका जो आटा है वो तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें बिल्कुल सख्त आटा चाहिए, जैसे कि हम पूड़ी का आटा लगाते हैं उसी तरीके से हमने इसका जो आटा है वो अच्छे से मसल कर तैयार कर लेना है। तो आटे को हमने अच्छे से मसल लिया है। आटा हमारा बिल्कुल परफेक्ट हो चुका है। तो इसके ऊपर हम लगा देंगे थोड़ा सा ऑयल। और अब हम लेंगे पॉलीथीन, जो नॉर्मल आपके घर में पॉलीथीन होती है आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस पर हम आटा रख के इसको अच्छे से पैक कर देंगे। इससे क्या होगा, आटे के ऊपर पपड़ी जमेगी नहीं और आटा हमारा बिल्कुल सॉफ्ट रहेगा। तो यहाँ पर हम इसको अच्छे से ढक कर 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देते हैं। और हमने लिए हैं चार मीडियम साइज के आलू, जिनको हमने उबालने के बाद इनका छिलका उतार दिया है। तो यहाँ पर हम इसको कर लेंगे कद्दूकस की हेल्प से कद्दूकस। तो यहाँ पर हमने कद्दूकस लिया है और इससे हम इसको ग्रेट कर लेंगे। इससे क्या होगा, इसमें एक भी लम्स नहीं आएगा और ये बहुत ही जल्दी कद्दूकस हो जाएँगे। अगर आप आलूओं को कद्दूकस कर रहे हैं तो यहाँ पर आप इस बात का ध्यान रखें कि आलूओं को आप हल्का गर्म ही लें। इससे क्या होगा, ये बहुत ही जल्दी कद्दूकस हो जाएँगे और इसमें एक भी लम्स नहीं आएगा। तो ये बहुत ही इजी ट्रिक है, आप इस तरीके से करेंगे ना तो आपके आलूओं में एक भी लम्स नहीं आएगा। तो यहाँ पर हमने आलू कद्दूकस कर लिए हैं और इसमें हम डालेंगे एक मीडियम साइज की प्याज, जिसको हमने फाइन चॉप कर लिया था, वो हम इसमें डाल देंगे। और इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब चिली फ्लेक्स और इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब नमक। नमक को भी हम इसमें डाल देंगे। नमक आप अपने जायके के हिसाब से कमी ज्यादा कर सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच के करीब कटा हुआ हरा धनिया। और इसके टेस्ट को और ज्यादा डेवलप करने के लिए हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच के करीब बीज वाला धनिया। इसको हमने हाथों से क्रश कर लिया है, वो हम इसमें डाल देंगे।
और इसको यहाँ पर हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स। तो यहाँ पर जो आलू है और जो सारे हमने मसाले डाले हैं, उनको हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर ये स्टफिंग है, बहुत ही ज़्यादा tasty बनने वाली है, क्योंकि हमने इसमें जो सूखा धनिया डाला है ना बीज वाला, इससे इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया आता है। तो आप इसको स्किप ना करें। तो यहाँ पर हमने इसको अच्छे से कर लिया है मिक्स और इसको हम रख देते हैं एक साइड में, जब तक हम चलते हैं आटे की तरफ़। आटे को रेस्ट करते हुए दस मिनट हो चुके हैं तो इसको अब हम खोल कर देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आटे में बिल्कुल भी पपड़ी नहीं जमी है। अगर आप इस ट्रिक से आटा रखेंगे ना तो आपके आटे में बिल्कुल पपड़ी नहीं जमेगी। तो यहाँ पर हमने आटे को अच्छे से मसल लेना है। इससे क्या होगा, जो आटा है वो बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा आटा बिल्कुल परफेक्ट हो चुका है। तो आटे को हम हाथ में उठाएँगे और जैसे कि हम पूड़ियों के लिए छोटे छोटे पीस निकालते हैं, उसी तरह से हम इसके छोटे छोटे पीसेस निकाल कर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें इस तरीके की जो लोइयाँ हैं वो बनाकर तैयार कर लेनी है। तो यहाँ पर जो हमने पीसेस लिए थे, उनकी हम इसी तरीके से सारी लोइयाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर जो सारा आटा है उसकी इसी तरीके से हमने लोइयाँ बनाकर तैयार कर ली है और यहाँ पर हमने एक साइज़ की लोइयाँ बनाकर तैयार की है। तो चलिए अब हम चलते हैं आगे। तो यहाँ पर हमने लिया है कद्दूकस तो इस पर हम लगा लेंगे ऑयल। तो यहाँ पर हमने बड़ा वाला कद्दूकस लिया हुआ है और इसके ऊपर रखेंगे हम लोई, जो हमने लोई ली थी और उसको हाथों से हम हल्का सा प्रेस करेंगे। इससे क्या होगा, इसकी जो डिज़ाइन है वो बहुत ही बढ़िया बनकर आएगी। तो यहाँ पर हम इसको बेलन की हेल्प से बेल लेंगे। बेलने से क्या होगा, इसकी जो डिज़ाइन है वो काफ़ी उभर कर सामने आएगी। तो यहाँ पर हम इसको अंडाकार साइज़ में बेलेंगे, यानी कि हम इसको लंबा लंबा बेलेंगे। तो यहाँ पर हमने इसको लंबे साइज़ में बेलकर तैयार कर लेना है और ये बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन बनकर आएगी। आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने इसको लंबा लंबा बेल लिया है। तो यहाँ पर अब हम लेंगे एक चाकू। तो यहाँ पर हमने एक चाकू ले लिया है और इससे हम बनाएँगे डिज़ाइन। तो यहाँ पर हम इसमें कट लगा लेंगे। तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से कट लगा लीजिए। यहाँ पर हमारे जितने कट लगे हमने उतने कट लगा लिए। तो यहाँ पर हमने ऊपर तीन लगाए हैं और फिर चार कट लगाए हैं और फिर हम तीसरी जगह भी इसमें कट लगा लेंगे। तो यहाँ पर हमने पाँच कट लगा लेने हैं। तो यहाँ पर हमने कट लगा लिए हैं और इसके ऊपर हम रखेंगे एक चम्मच के करीब स्टफिंग। स्टफिंग हमें नीचे को रखना है और हम इसको एक साइड से उठाएँगे और इसको पहले हम अच्छे से यहाँ पर कवर करने के बाद ये देखिए कितनी बढ़िया डिज़ाइन आ रही है और इसको हम दोनों साइड से अच्छे से कवर कर देंगे ताकि जो हमारी स्टफिंग है वो निकले नहीं। तो यहाँ पर हम इसको धीरे धीरे इसको हम रोल करते जाएँगे। तो ये देखिए हमने इस तरीके से इसको रोल कर दिया है और इसको हम दोनों साइड से बंद कर देंगे। इस तरीके से हमने दोनों साइड से इसको बंद कर दिया है और हम अच्छे से इसको नीचे से भी हम अच्छे से प्रेस कर लेंगे। तो ये देखिए कितनी बढ़िया जो डिज़ाइन है बनकर तैयार हो गई है। तो यहाँ पर जो डिज़ाइन है वो बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पर हम इसी तरीके से और सारी डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर बस हमें एक लोई को रखना है कद्दूकस पर। तो कद्दूकस पर आप पहले से ही ऑयल लगा लीजिए और हाथों से हम इसको हल्का सा प्रेस करेंगे और बेलन की हेल्प से हम इसको अंडा का शेप में बेलकर तैयार कर लेंगे।
तो यहाँ पर हम इसको अंडाकार शेप में बेलकर तैयार करेंगे। देखिए इस तरीके से हमने इसको तैयार कर लेना है और इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगने वाली है। तो यहाँ पर अब हम रख देंगे नीचे की साइड में स्टफिंग और इसके ऊपरी हिस्से में हम लगाएँगे कट। तो ये बहुत ही इजी है और इसकी जो डिज़ाइन है वो बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होती है। तो यहाँ पर हमने इसमें कट लगा लेने हैं, आपके जितने कट आए आप उतने लगा लीजिए। तो यहाँ पर हमने आधे हिस्से में कट लगाने हैं, तो कट हमने लगा लिए हैं और इसको हम नीचे हिस्से से हल्का सा पहले प्रेस कर लेंगे, यानी कि इसको कवर करके हमें प्रेस कर लेना है और इसको अब हम रोल करते जाएँगे। तो यहाँ पर हमने बहुत संभाल के दोनों हाथों से इसको रोल करते जाना है। ये देखिए इसकी जो डिज़ाइन है वो बहुत ही बढ़िया लग रही है ना, देखने में कितनी ज़्यादा बढ़िया लग रही है और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। तो इसको हम दोनों साइड से भी अच्छे से प्रेस करेंगे और ये देखिए इस तरीके से डिज़ाइन है बनकर तैयार हो चुकी है। बहुत ही बढ़िया लग रही है ना डिज़ाइन, देखने में कितनी ज़्यादा अट्रैक्टिव और यूनिक डिज़ाइन है। ये देखिए नीचे से हमने इसको अच्छे से प्रेस कर लिया। ये देखिए इस तरीके से हमने इसको नीचे से प्रेस किया है। तो यहाँ पर हम इसी तरीके से सारे रोल बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने जो सारे रोल हैं बनाकर तैयार कर लिए हैं। बहुत ही ज़्यादा बढ़िया और अट्रैक्टिव यूनिक डिज़ाइन है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें और प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। तो यहाँ पर हमने इसकी डिज़ाइन बनाकर तैयार कर ली है। जब तक हम चलते हैं गैस की तरफ, तो गैस पर हमने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया। ऑयल हमारा यहाँ पर अच्छे से गर्म हो गया है। तो गैस की फ्लेम को हमने लो कर दिया है। लो फ्लेम पर हम इसको एक एक करके डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने एक एक पीस करके इसमें डाल देना है। आपके जितने पीस आए आप उतने डाल दीजिए। तो यहाँ पर हमारे टोटली पांच पीस आए हैं, तो पांच पीस को हमने इसमें डाल दिया है और इसको हम उलटते पलटते हुए फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हम इसको लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे, इससे ये बहुत ही बढ़िया फ्राई होंगे और बिल्कुल भी कच्चे नहीं रहेंगे। अगर आपने इसको हाई फ्लेम पर फ्राई कर लिया ना तो ये बिल्कुल कच्चे रह जाएंगे अंदर से, ऊपर से तो बहुत ही अच्छे लगेंगे लेकिन अंदर से बिल्कुल कच्चे रह जाएंगे। तो यहाँ पर हमने इसको उलटते पलटते हुए अच्छे से फ्राई कर लेना है और इनका जो कलर है वो हल्का सा गोल्डन आ चुका है। तो यहाँ पर इनका जो कलर है बहुत ही प्यारा आया है। तो यहाँ पर हमने इसको लो फ्लेम पर फ्राई किया है। तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल Zaika apne kitchen को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो यहाँ पर हमने इसको उलटते पलटते हुए अच्छे से फ्राई कर लिया है। ये फ्राई हो चुके हैं, तो इनको अब हम निकाल लेते हैं बाहर। तो यहाँ पर हम एक एक पीस करके बाहर निकाल लेंगे। तो इन्होंने बिल्कुल भी ऑयल को एब्जॉर्ब नहीं किया है। तो यहाँ पर ये बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं, देखने में जितने ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं ना, खाने में उससे भी ज़्यादा बढ़िया है। तो यहाँ पर ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो इनको अब हम बाहर निकाल लेते हैं और इसी बचे हुए ऑयल में हम दूसरा बैच भी अपना फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने दोनों साइड से इसको उलट पलट कर अच्छे से फ्राई कर लेना है और इसका भी जो कलर है बहुत ही बढ़िया गोल्डन सा आ चुका है और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं। तो गैस की फ्लेम को हम कर देते हैं बंद और सारे पीसेस को हम करछी में बाहर निकाल लेंगे। इससे क्या होगा, ऑयल ये बिल्कुल भी एब्जॉर्ब नहीं करेंगे। तो इस तरीके से हमने सारे पीसेस को बाहर निकाल लेना है और दूसरा बैच भी हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है। इसका भी कलर बहुत ही बढ़िया आया। ये देखिए गोल्डन गोल्डन इसका कलर आया है। तो आप इसको एक बार जरूर ट्राई करें। तो चलिए इसको हम सर्व कर लेते हैं। और ये लीजिए बिल्कुल तैयार है हमारे सुपर tasty कुरकुरे करारे से यूनिक स्टाइल के रोल। देखकर ही आ रहा है ना मुंह में पानी। ये इतने ज्यादा बढ़िया बने हैं। अगर आपने इसे मेहमानों के सामने सर्व कर दिया ना तो सब तारीफ करते रह जाएंगे और पूछेंगे कैसे बनाया। इसका टेक्सचर देखिए, वाह कितना यूनिक और अट्रैक्टिव लग रहा है ना। जो भी देखिए खुद को खाने से रोक नहीं पाए। ऐसी recipe है ये, तो ज़रूर बनाइएगा। आप इसे पिज्ज़ा सॉस या टोमेटो केचप के संग एंजॉय कीजिए। तो जल्दी जाइए और बिना देरी किए हुए झट से बनाइए और सभी से तारीफ पाइए। तो चलिए मैं आपको एक तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी ज़्यादा यम्मी फीलिंग है, एकदम क्रंची, ज़बरदस्त tasty. मैंने इसको टोमेटो केचप के संग सर्व किया है। आप चाहें तो इसको ग्रीन चटनी के संग भी सर्व कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज।